हेलो दियर स्ट्रेंट्स टोड़ विल डिस्क्रस बाउट मैंथमेटिकल उप्रेशन इटीज वरी इंपोर्टेंट चैप्टर रिगार्डिंग एंट्सी एक्जाम जनली ट्वेंड थी क्वेशन आस प्रूम इस टोपिक एंड मैंने अधर कॉम्मेटिशन लाइक एससे बैंक जो होगा हो दैट इस ब्रेक्ट ओंपरम्टिपलाइज यहां भी ओख आइगा तो पहले आमें ब्रेक्टिट को शॉल करना है फिर हमें ओफ को शॉल करना है आक्टर डैट डिवीजन डि फोर डिवीजन एम फोर मुल्टिबलिकेशन ऊके एफोर एडिशन एंड एस पॉर स है that is if plus denotes divide plus जहां भी plus का symbol आएगा बच्छो तो वहां पे आपको उनकी जगर divide put करना है multiply stands for minus okay divide denotes multiply and minus denotes plus then what is the value of given expression तो बच्छो आपको यह value given है 25 plus 5 into 10 divided 2 minus 5 is equal to क्या आएगा question mark तो मैंने क्या कहा बच्छो इसमें हमें पहले तो question में plus denotes क्या है divide तो जहां भी आपका plus का symbol है वहां पे आप क्या रख put करोगे divide 25 divided 5 ओके अब multiply यहां पे denote कर रहा है minus को तो multiply की जगहां पे हम put करेंगे minus 10 ओके आफ्टर देट डिवाइड डिनोट्स multiply divide की जगहां पे हम क्या put करेंगे multiply 10 इंटु में 2 and strength minus denotes plus और minus की जगहां पे हम कहलेंगे plus 15 अब बच्छो इसमें हम board mask का प्रोल फोलो करेंगे आप यहां पे हमारा bracket नहीं है ओफ नहीं है तो फिर हम सबसे पहले किसको solve करेंगे divide 25 divided 5 क्या गया बच्छो 5 minus में फिर हो जाएगी हमारी multiplication ओके 10 into 20 हो गया 5 minus 20 plus 15 जब बच्छों में क्या करना है एडिशन करना है तो प्लस 5 और प्लस 15 है कितना होगे 20 20 minus 20 is equal to 0 that is your type first okay अब हम चलते हैं type second पे friends देखें if a means minus b means plus c means multiply and d means divide then 32 d 4 b 7 c 2 a 6 is equal to question mark आपको इसको solve करना है 32 d 4 b 7 c 2 a 6 is equal to आगे क्या आएगा तो जैसा कि students above question में given है 32 d means divide 32 divide 4 b means क्या है प्लस 7 okay c means multiply 2 और a means minus 6 तो बच्छों हम हमें इसमें फिर से board mask का रूल अपलाई करेंगे break it यहां पर नहीं है off नहीं है तो हमें सबसे पहले किस को solve करना है तो क्या जाएगा बच्छों 8 plus 14 okay आप देखिए 14 यहां पर क्या हो जागा 7 into 2 32 को 4 से divide क्या 8 आगया फिर 7 और 2 की multiply क्या होगी बच्छों 14 और minus का 6 अब होगा किलियर है next लते हैं type 3 पे if the interchange is plus and divide बहुत important type है आपके ntc के point of view से if the interchange is यदि हम interchange करते plus और divide को यानि जहां पर plus है वहां पर divide बूट हो जाएगा और divide की जिगा पर जाएगा plus as well as 2 and 4 और 2 और 4 interchange हो 2 की जहां भी 2 आपको question में बिलेगा वहां पर आपको 4 पूट करना है और 4 आजाए वहां पर क्या पूट करना आपको 2 are made then one of the following alternative becomes correct तो strengths आपको 4 option given होगे और उन में से आपको बताना है कि कौन सी equation जो है वहां से correct होगी तो strengths देखिए 4 divide 2 option a में given है 4 divide 2 plus 3 is equal to 5 तो मैंने क्या कहा था जहां पर 4 हो वहां पर 2 आएगा 2 की जगहां पर क्याएगा 4 और जहां पर plus है वहां पर divide और divide है वहां पर plus तो बच्चों मैंने यहां पर 4 की जगहां पर put किया 2 divide की जगहां प्लस दोनों इंटर्चेंज होगे आपाउ क्योस्टन में given है यह प्लस और डिवाइड इंटर्चेंज हो जाए 2 एंट 4 इंटर्चेंज हो जाए देखिए 2 प्लस 4 डिवाइड 6 इस इकोल टू 8 तो स्ट्रेंट्स 2 की जगहां पर क्या आएगा 4 प्लस है वहां पर divide 4 है वहां पर 2 और डिवाइड वहां पर plus तो हमने यहीं क्या 4 डिवाइड 2 प्लस के 6 इस इकोल टू 8 ओके तो क्या 8 के एक ला रहें चेक करेंगे तो 4 को 2 से डिवाइड यहां क्या गया बच्छो 2 प्लस में 6 और 2 प्लस 6 इतना हो गया 8 8 इस इकोल टू 8 तो हमारा उप्शन बी जो है स्ट्रेंट्स वह हमारा क्रेक्ट ऑप्शन हो गया है ओप्शन बी हमारा इसका अन्सुर आ जाएगा होगे आप जैसे की नेक्स्ट ओप्शन सी भी गिवन है यहां पे तो इसको भी हम एक बाद चेक करके देख लेते हैं स्ट्रेंट्स 4 प्लस 2 डिवाइड 6 इस इकोल टू 1.5 तो मैंने क्या कहा फोर टू इंटर्चेंज होंगे फोर वहां पे टू पुट किजिए टू प्लस से वहां पे डिवाइड टू डिवाइड 4 और डिवाइड वहां पे प्लस 6 ओके तो सोल गया टू बाई 4 प्लस 6 वन बाई 2 प्लस 6 इस इकोल टू 1.5 तो यहां पे आप 12 से माज आएगा तो 1 प्लस से 12 अपोन में यहां ने 13 बाई 2 क्या हो 1.5 के कुल होता है नही ही होता तो option C भी हमारा incorrect हो गया तो हमारा option B जो छो प्राइण हो गाँग काफी important type है आपके ntc के point of view से तो students इस टाइब को ध्यान से आपको देखना है इस टाइब क्योंस कि आपको continue practice करनी है हों के students next है एक हम चलते हैं ताइब फोर पर देखीए बचो ताइब पोर में भी एक important question यहाँ पर है ुसी ताइब से लेटेड़ यह जो है students देखें if minus denotes divide minus जहां भी होगा वहाँ पर क्या आएगा बच्चो आपका divide plus denotes multiply plus जहां भी होगा वहाँ पर क्या आएगा आपका multiply आपको put करना है divide denotes minus divide जहां भी होगा वहाँ पे आपको minus put करना है and multiply denotes plus और बच्चो multiply जहां भी हो जाएगा वहाँ पे क्या put करोगा आप plus put करेंगे then which of the equation is correct तो आपको बच्चो जो है four options given होगे और वहाँ से आपको बता नहीं होन में से कौन सा option जो है वो हमारा strength जो है वो 52 divide 4 plus 5 into 8 minus 2 क्या यह 36 की बलाएगा तो हाँ यह अभी हम चेक करते हैं तो strength 52 divide पर क्या put क्या होगे divide denotes minus 52 minus 4 plus plus किसको denote कर रहा है plus denotes multiply 4 into 5 ओके तो यहां पे हमने plus denotes किसको कर रहा है multiply को multiply 5 multiply denotes plus according to question तो जहां पर multiply का symbol था वहां पे हमने plus put किया plus 8 and minus denotes divide और minus जहां पे वहां पे क्या put किया divide 2 तो इसको फिर हम solve करते हैं यहां पे फिर board mass का हम rule follow करेंगे 52 minus 4 into 5 पहले हमें बच्चो divide को solve करना है because bracket और ओफ यहां पे given नहीं है तो 8 को 2 से divide करेंगे क्या है बच्चो 4 फिर क्या करेंगे 52 minus में अब आपकी multiply हो जाएगी 4 into 5 20 ओके 52 minus 20 पलस 4 तो students अब हमें addition करना है 52 पलस का है और 4 पलस का है तो कितना हो गए 56 minus 20 is equal to 36 और क्या यह 36 की कुला गया yes तो option A जो है बच्चो हमारा वो correct हो जाएगा अब ऐसे ही आपको 3 options ओर मिलते हैं जैसे मैं इस भी option को solve करूंगा तो बच्चो यह हमारा जो है 25 के equal नहीं आएगा तो ऐसे आपको 4 options जो मिलते हैं उनमें आपके जो है एक option उस equation को follow करेगा इन symbols को interchange करने से okay तो students जैसे आप when you do more and more practice you learn more and more जितने ज़्याद आप questions के आप प्रक्टिस करेंगे तो उतने ही जल्दी आप इन questions को सीख पाएंगे बस main यहाँ पर आपको इद्यान अखना है यहाँ पर आपको इन symbols में mistake नहीं करनी है इनको question में अच्छे आपको देखना कि examiner किसको किस symbol को किसे denote करवा रहा है वह आप put करते जाएं और इसमें आप bottomless का rule follow करें तो easily आप इन questions को solve कर सकते हैं ओके students next जो हमारी type 5 है देखिए the given equation becomes correct due to the interchanges of two signs ओके one of the four options under it specifies the interchange of signs in the equation choose the correct option students यहाँ पे आपको एक equation given है और निच्चे आपको जो options मिलेंगे उन options में उन signs को interchange करना है और जो जिस sign को आप interchange करेंगे उसमें से आपको देखना कि कौन सी equation कौन सी option को put करने से वो equation हमारी correct बन रही है तो students यहाँ पे देखिए आप जब इसको solve करेंगे तो जैसे की equation given है 5 plus 6 divide 3 minus 12 into 2 is equal to 17 अब option A में यहाँ पे put किया है plus and divide option A में given है तो हमें plus and divide को interchange करना है remaining options आपके interchange नहीं होंगे तो जैसे की question में है 5 plus की जगहाँ पे मैंने यहाँ पे क्या put किया divide 6 divide है वहाँ पे plus 3 minus के 12 into 2 यहाँ पे minus और multiply interchange नहीं होंगे तो जब strength मैंने इनको solve किया तो 5 divide by 5 divide 6 तो 5 by 6 लिख सिकता हूँ plus में 3 और minus में फिर क्या जाओगा 24 तो students यहाँ पे 6 आपके लिखेंगा 5 plus 18 minus के 144 यह minus 121 upon me 6 तो students यह 17 के equal हमारा नहीं आ रहा है तो option A हमारा बच्चो incorrect हो जाएगा अब हम चलेंगे next option पे ओके students देखें यहाँ पे divide and multiply अब हमें जहाँ पे divide होगो वहाँ पे multiply put करना है और multiply होगो वहाँ पे divide put करना है ठीक है तो students देखें 5 plus 6 अब divide आ गया तो वहाँ पे multiply लेंगे into 3 minus 12 और multiply यह वहाँ पे करना है divide 2 ओके तो फिर हमने इनको 17 और यहाँ question में 17 is equal to 17 देन और option B is correct ओके ऐसे student हम जो है हमारे option C को जब हम solve करेंगे तो plus and multiply change करेंगे तो वह भी 17 के equal नहीं आएगा और ऐसा हमारा D option में तो यह भी students काफी आपकी important type है तो इसको भी यह type आपके students option फिल करने से शोलो जाएगी next जो हम चलते हैं हमारे last type mathematical operation में okay NTSC में generally इस type से भी equation आपका बनता है देखे some equations are sold on the basis of certain system on the same basis find out the correct answer for the I'll solve equation तो students यहां पर देखिए जैसे 8 into 2 is equal to 61 उठकिया 8 into 5 is equal to 0 4 8 into 10 is equal to क्या आएगा तो students देखिए यहां पर 8 into 2 is equal to 16 फिर यहां पर digits को reverse किया है ठीक है 16 में इनको इंटर्चेंज कर देखिए डिजिट्स को क्या बन गए 61 ऐसे 8 into 5 is equal to क्या होता है 40 तो क्या बन गए यह डिजिट्स को इंटर्चेंज करेंगे 0 4 and next points 8 into 10 is equal to 80 तो 80 में जब हम डिजिट्स को इंटर्चेंज करेंगे तो 0 8 is over answer ओके तो students यह हमारी टाइप थी जिन पर से आपका mathematical operation से question आपके arise होते हैं तो इस type से related question को आपको अच्छे से practice करनी है ओके students thanks ओके बाई बाई